So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत हम करेंगे एचएएल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने 5628 रुपीज़ के लेवल पे क्लोजिंग दी। बात करें अगर रिटर्न्स की तो 76 रुपीज़ के अराउंड शेयर जो है बढ़ता हुआ भी हमें नजर आया। मॉर्निंग में स्टॉक ने काफ़ी अच्छी रैली बताई थी, उसके बाद जो है स्टॉक जो है काफ़ी हद तक साइडवेज रहा। फिर उसके बाद हमने, हम, हमारे telegram group पर भी अपडेट किए थे इस लेवल्स के बारे में 12 बजे के अराउंड राउंड। फिर उसके बाद की जो रैली रही वो काफ़ी शानदार रही थी। ऑलमोस्ट स्टॉक 72 रुपीज़ के अराउंड बढ़ गया था और बिल्कुल एक अच्छे लेवल के अराउंड जाते जाते स्टॉक ने फिर एक गिरावट भी बताई। तो स्टॉक ने अगर देखें एक बिल्कुल हिस्ट्री क्रिएट कर दी, एक नया इतिहास स्टॉक ने बना दिया है। पाँच हज़ार छः सौ बासठ रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड अगर आप देखोगे तो शेयर ने आज एक नया हाई भी क्रिएट कर दिया। और बिल्कुल यहाँ पर आज के हाई की बात करें पाँच हज़ार छः सौ बासठ रुपये पैंतालीस पैसे ये आज का हाई है और स्टॉक ने ए हाई आज ही क्रिएट किया है, जो काफ़ी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर नज़र आ रही है। तो स्टॉक की ओर से अगर देखिए कि नए हाई क्रिएट कर दिए गए हैं और बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक उसके बाद काफ़ी हद तक साइडवेज भी रहा। पिछले पाँच दिनों की ग्रोथ की अगर हम बात कर ले, भले ही स्टॉक धीरे धीरे ही बढ़ा हो, बट शेयर ने नए हाइस लगाने स्टार्ट कर दिया। काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जो है स्टॉक देता आ रहा है पिछले कुछ दिनों से। पिछले पाँच दिनों में ही स्टॉक दो सौ सत्तर रुपये तीस पैसे के अराउंड बढ़ा, 5.05% के बिहाफ पर ये शेयर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। एक महीने की अगर हम बात करें तो लास्ट वन मंथ की भी अगर देखें तो स्टॉक आठ सौ पंद्रह रुपये तीस पैसे के अराउंड तक की तेज़ी बताता हुआ नजर आता है और छः महीने में दो हज़ार छः सौ बत्तीस रुपये, यानी शेयर पिछले कई दिनों से कंटिन्यूसली बढ़ रहा है। काफ़ी बेहतरीन रिटर्न जो है स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं। बात करें अगर इसके लेवल्स की या फिर टारगेट्स की, तो यहाँ पर हाल ही में कुछ न्यूज़ भी इसमें आई थी। H A L look to build light helicopters to develop medium chopper expertise. Medium chopper expertise के लिए यहाँ पर अगर देखें ये आने वाले टाइम में एक ये बिल्ड करेगा लाइट हेलीकॉप्टर्स को, एक छोटे हेलीकॉप्टर्स को। तो एक भी एक बड़ी न्यूज़ भी स्टॉक में अगर देखें दो दिन पहले हमें देखने को मिली थी। इसके लेवल्स की बात करेंगे, लेवल्स क्या कहते हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर शेयर में ध्यान देना चाहिए, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आ जाते हैं एचएएल के लेवल्स के ऊपर। तो एचएएल में अगर आप देखोगे तो बिल्कुल स्टॉक में काफ़ी बेहतरीन रैलीज देखने को हमें मिल रही है, काफ़ी अच्छे हाई तो स्टॉक में यहाँ पर लग रहे हैं। डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो शेयर में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी देखने को मिलता है। इस पर्टिकुलर लेवल पे शेयर ने काफ़ी अच्छी सपोर्ट लिया, पर ऊपर से अगर आप देखो स्टॉक में रेजिस्टेंस भी हमने देखे, यहाँ से रेजिस्टेंस, यहाँ से रेजिस्टेंस है और अगेन यहाँ से, तो एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है शेयर में देखने को मिला है। और यहाँ से सपोर्ट के साथ साथ ही स्टॉक जो है ब्रेकआउट भी हमें देता हुआ नजर आया। आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक ने बेहतरीन रैली बताई, फिर शेयर डाउन साइड क्यों रहा और अगेन कल हमें उम्मीद है कि स्टॉक में एक अच्छी तेजी आ सकती है। तो यहाँ पर हमने टेलीग्राम पर पहले ही अपडेट कर दिया था ब्रेकआउट के पहले, और बिल्कुल हमने अच्छे लेवल्स भी यहाँ पर गेन किए हैं। और उसके बाद इस लेवल के ऊपर आप फोकस रखो, ये वाला जो लेवल है भी एक इंपॉर्टेंट काम कल कर सकता है। साथ ही यहाँ पर अगर देखें डाउन साइड की ओर से आप इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के ऊपर भी फोकस रख सकते हो। एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल जो है स्टॉक कहीं ना कहीं बनाता हुआ भी हमें दिखाई यहाँ पर देता है। तो यहाँ पे अगर देखें इसी चैनल को अगर हम यहाँ पर बना दें तो बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल शेयर में हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। स्टॉक में डाउन साइड की ओर से एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसने लिया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया, फिर अगेन सपोर्ट, फिर अगेन स्टॉक ऊपर गया, फिर डाउन साइड की ओर आया, फिर ऊपर जाके अगर ब्रेकआउट हमें मिल जाता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली, एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। यानी जो है एसेंडल टाइप ट्रायंगल है उसके ब्रेकआउट के बाद शेयर में काफ़ी बड़े रिटर्न्स देखने को हमें मिल सकते हैं आने वाले टाइम में। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। और 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो स्टॉक में ऑलरेडी काफ़ी बड़ी रैली हमें देखने को यहाँ पर मिल सकती है। स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स हमें यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। और इस ट्रेड लाइन के ऊपर भी आप ध्यान रखो, क्योंकि अभी अगर देखें तो जिस तरीके से डाउन साइड की ओर से स्टॉक में सपोर्ट है, वैसा ही ऊपर से अगर आप देखोगे एक रेजिस्टेंस भी नज़र आता है। तो एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है इस शेयर में देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ से रेजिस्टेंस देखने को मिलता है, डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट देखने को यहाँ पर मिल जाता है। इसी पर्टिकुलर अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखो तो शेयर में एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है, अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिल सकते हैं। बट अगर रेजिस्टेंस लिया और फॉल बताया तो गिरावट भी आ सकती है। तो इन पॉइंट्स के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। काफ़ी हद तक अगर आप देखोगे एक आईएमपी पॉइंट्स है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, जो नेक्स्ट शेयर है जिसका नाम है BEL Bharat electronics limited की अगर हम बात करें तो three thousand three hundred and sorry three hundred and thirty five rupees के अराउंड अगर देखें तो स्टॉक ने क्लोजिंग दी, बिल्कुल तीन सौ पैंतीस रुपये पचास पैसे पे स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो स्टॉक में काफ़ी अच्छी रैली रही। पिछले पाँच दिनों से कंटिन्यूसली स्टॉक बढ़ रहा है और एक नई हिस्ट्री स्टॉक ने क्रिएट कर दी है। पाँच तीन सौ पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का इसका फिफ्टी वीक का हाई है और यही हाई है इसका आज का, यानी आज ही इसने नया ऑल टाइम हाई क्रिएट कर दिया है। पिछले कुछ दिनों से यही चीज़ें हम देख रहे हैं।
एक महीने स्टॉक बावन रुपये के अराउंड भी बढ़ता हुआ हमें नजर आ जाता है। वही अगर देखा जाए तो बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म्स, जैसे मैंने एच एल में कहा था कि बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म्स जो है, जैसे मोतीलाल ओसवाल की ओर से कहा गया था दो से तीन दिन के अंदर स्टॉक बढ़ सकता है, एच एल बढ़ा। और एग्जैक्टली यहाँ पर अगर देखें आज ही, आज से पहले भी ये स्टेटमेंट आई थी और आज भी अगर देखें इसे हम रिवाइज करें तो 340 तक ये शेयर जा सकता है। यानी बात कर रहे हैं हम बी एल की, तो मोतीलाल ओसवाल की ओर से ये मानना है कि यहाँ पर ये शेयर जो है आने वाले टाइम में तीन सौ चालीस रुपये का जो लेवल है ईजी अचीव कर सकता है। और एग्जैक्टली ये ईजी तरीके से होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे ध्यान से, अगर आप इन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान दो तो आज ही के दिन तीन सौ पैंतीस रुपये पचास पैसे के अराउंड बढ़ गया, तो आने वाले टाइम में तो ज़रूर ये तीन सौ चालीस के अराउंड तो जाएगा ही जाएगा। और लेवल्स के ऊपर भी अगर आप फोकस रखोगे तो लेवल्स भी काफ़ी अच्छे स्टॉक में जो है क्रिएट हुए हैं। यहाँ पर एक असेंडल टाइप ट्रायंगल जो बना उसका ब्रेकआउट मिला, यहाँ पर ऑल टाइम हाई को ब्रेक किया, फिर उसके बाद pollen flag type pattern फिर ब्रेकआउट, फिर स्टॉक में अगर देखिए यहाँ से हमें उम्मीद है कि एक अच्छी ग्रोथ देखने को हमें मिलती मिलेगी ही मिलेगी। और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं स्टॉक में डाउन साइड की ओर से एक अच्छा सपोर्ट भी हमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है। काफ़ी अच्छी काफ़ी अच्छा सपोर्ट यहाँ पर हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा है और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के साथ ही ये शेयर आगे भी बढ़ेगा। तो अगर डाउन साइड की ओर ये आता भी है तो इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड राउंड जो है स्टॉक जो है सपोर्ट लेता हुआ हमें नजर आ सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रखो और ऊपर से अगर देखिए इस लेवल के ऊपर भी आप ध्यान दे सकते हो। इस लेवल को अगर ये ब्रेक करता है, इस रेंज को अगर ये ब्रेक करता है तो स्टॉक में अगेन एक रैली हमें देखने को मिल सकती है। अगेन एक रैली जो है स्टॉक में यहाँ से हमें देखने को मिलने वाली है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। और साथ ही अगर बात करें वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी, तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी आप देख सकते हो स्टॉक में हमें यहाँ से गिरावट नजर आई थी, यहाँ से गिरावट नजर आई और यहाँ से जैसे ही स्टॉक में ब्रेकआउट मिला वैसे ही एक अच्छी तगड़ी रैली देखने को हमें यहाँ पर मिल रही है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। अब एक बड़ी न्यूज़ आ रही है, डीआरडीओ और एल एन टी मिलकर जो है यहाँ पर लाइट टैंक जो है इंडिजीनियस लाइट टैंक जोरावर जो है उसका ट्रायल यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। तो डीआरडीओ की ओर से अगर देखें एक बड़ी स्टेटमेंट दी गई है, बिल्कुल एक प्राइवेट फर्म है एल एन टी, उनके साथ यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल ये ट्रायल कर रहे हैं तो एक बड़ी डील इनके दोनों के बीच यहाँ पर हुई है। तो इसके ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो। बात करें के पी आई ग्रीन की तो एक स्प्लिट शेयर है, अठारह सौ छत्तीस रुपये पच्चीस पैसे के अराउंड स्टॉक ने क्लोजिंग भी दी। तिरपन रुपये तीस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में हमें एक बढ़त भी देखने को मिल जाती है। और वही अगर हम बात करें कंपनी की ओर से स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया गया, स्प्लिट कंपनी की ओर से दिया जाएगा टेन एच टू फाइव का, यानी पाँच शेयर जो है दस शेयर में टूटेंगे। अठारह जुलाई 2024 से पहले बाय करते हो तो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है, तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।